कुछी दिनों में कोलकाता दुलहन की तरह सर्जने वाली है क्यूंकि दुर्गापुजा आ रहा है आप लोगों को बता दे इस दुर्गापुजा में हमारे यहाँ लोगों का चाहे कितने भी काम का जो हर कोई अपना काम बंद कर देता है एक महीने पहले से दुर्गापुजा का फिपरेशन लेते हैं हम लोग लाखो लाख की शॉपिंग करते हैं मेरा खुद पूरा दुर्गापुजा में 30-40 अलरका शॉपिंग हो जाता है फिर दुर्गापुजा में तो और पैसे उड़ाना चलता ही रहता है आप लोगों को त हम लोगों के लिए इस दुर्गापुजा में न जाने कितने दिल मिलेंगे कितने लोग नए नए सिरे से प्यार में पड़ेंगे बहुत कुछ होता है यहार दुर्गापुजा में और इस ही दुर्गा पूजा की इस इस फील को अगर आप लोग भी experience करना चाहते हैं, अगर कोलकाता को अनुभब करना चाहते हैं अपने हाथों में लेके, तो आपको हमारा कोलकाता claypots ट्राइ करना पड़ेगा, क्यूंकि इसमें समया हुआ है कोलकाता का प्यार, कोलकाता का जादू. आपके information के लिए बता दे, जिस गंगा नदी में दुर्गामाता की मूर्ती को विसरजित किया जाता है, उसी गंगा नदी के मिट्टी से हमारा कोलकाता claypots बनता है, तो आप लोग भी अगर इसका मजा लेना चाहते हैं, इसको हाथ में लेकर छू कर कोलकाता को अनुभब करन हूँ, और इस बार मैं कोलकाता claypots का साइज थोड़ा छोटा बनाया है, मैंने पिछली बार से, पर टेस्ट, स्मीधनेस, इंद नार्वीटिन, पहले की तरह ही है, हाफ बेक्ट है, और इसमें smoky flavor भी आपको मिलेगा,